Hello everybody, this is Shruti Shrivastava. Welcome back on our YouTube channel Usool's Pathshala. आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है syllabus. अगर आपको प्रॉपर syllabus पता होगा आपको क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, तो आप अपनी एक प्रॉपर स्ट्रेटजी प्लान कर पाएंगे। किसी भी चीज़ के लिए अगर आप कोई एम रखते हैं तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसको स्ट्रेटेजाइज करना, आप क्या कैसे करने वाले हैं, है ना। तो इसीलिए आज हम सबसे पहले क्या समझने वाले हैं, पॉलिटिकल साइंस का syllabus. आइए सबसे पहले syllabus डिकोड करते हैं। देखिए, पहली यूनिट है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। इसमें हमें पढ़ना है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहाँ से आई है, ठीक है, तो कहाँ से आई है, कैबिनेट मिशन प्लान 1946, ठीक है। इस, इसके बाद हमें देखना है उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड्स। उसके बाद हमें देखना है कॉम्पोजिशन। इसमें हम दो चीज देखेंगे, एक होगी बिफोर इंडिपेंडेंस और दूसरी होगी आफ्टर इंडिपेंडेंस। बिफोर इंडिपेंडेंस कितने मेंबर्स हुआ करते थे, एट, थ्री एटी नाइन, और आफ्टर इंडिपेंडेंस 299, ठीक है। ये सारी चीजें हम डिटेल में पढ़ेंगे। फिर हमें कुछ मेजर और माइनर कमिटीज देखनी है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है, ड्राफ्टिंग कमिटी। इस कमिटी में हमें देखना है कि इसका हेड कौन था, इसके मेंबर्स कौन थे, कब बनी है ना, डेट, ये सारी चीजें। फिर हमें देखना है फंक्शनिंग। फंक्शनिंग में हमें देखना है टेम्पररी हेड्स और परमानेंट हेड्स और टेम्पररी मेंबर्स, परमानेंट मेंबर्स, ये सारी चीजें। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसमें जो हमें देखनी है वो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। इससे काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आ, कौन लेके आया था? जवाहरलाल नेहरू। और ये कौन सी मीटिंग में आई थी, ये क्वेश्चन आ भी चुका है ना, फिफ्थ मीटिंग में आई थी। और ये हमें कहाँ प-, कैसे पता चलता है कि ये फिफ्थ मीटिंग में आई थी? ये हमें पता चलता है, इसका सोर्स है डिबेट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। फिफ्थ मीटिंग में आया था, लोग कंफ्यूज रहते हैं थर्ड या फिफ्थ, अच्छे से याद रखिए फिफ्थ मीटिंग में आया था। और ये फिफ्थ मीटिंग में आया था, ये हमें पता कहाँ से चलता है, इसका सोर्स है debate of constituent assembly. Constituent assembly की जो डिबेट्स हुई हैं वो। उसके बाद हमें इंटरिम गवर्नमेंट के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसमें इंटरिम गवर्नमेंट में मेंबर्स कौन थे, मिनिस्ट्रीज कौन कौन सी थी, ये सारी चीजें। फिर फेजेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। इसके बाद ऐसे कि कौन कौन से मेंबर्स थे जो कहाँ से बिलोंग करते हैं, जो कहाँ के रेजिडेंट्स हैं, मध्य प्रदेश के। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ऐसे कौन से मेंबर्स हैं जो मध्य प्रदेश को बिलोंग करते थे, उनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे।
इसके बाद हमें देखना है फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स में इसको मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है ना, इसका भी हमें क्या देखना है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जिसमें आप क्या देखने वाले हो कि ये कहाँ से ली गई हैं। ये आते हैं bill of rights of America. आप प्रेजेंट में इंडिया में जो फंडामेंटल राइट्स देख रहे हो वो हमने कहाँ से लिए हुए हैं, bill of rights of America से, ठीक है। उसके बाद कुछ बेसिक्स देखना है फंडामेंटल राइट्स के। बेसिक्स में हमें क्या देखना है, बेसिक्स में हमें देखना है ओरिजिनली कितने फंडामेंटल राइट्स थे और एट प्रेजेंट कितने फंडामेंटल राइट्स हैं। ओरिजिनली थे सेवन और अभी है सिक्स। ये चीजें देखेंगे। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे types of fundamental rights. Types में हम देखेंगे कि छह तरह की होती हैं, कहाँ कहाँ दी हुई हैं, कौन कौन से आर्टिकल्स में दी हुई हैं, क्या कहते हैं, ये सारी चीजें डिटेल में पढ़ेंगे। फिर हमें देखना है कैरेक्टरिस्टिक्स। इसमें हमें देखना है जस्टिसेबल, नॉन जस्टिसेबल, वो जस्टिसेबल है या नहीं है, कौन कौन से हैं। ये कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे जस्टिसेबल है, नॉन जस्टिसेबल है, जस्टिफाइबल होता है, इनमें सबका डिफरेंस और हर चीज डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। ये हम कैरेक्टरिस्टिक्स में पढ़ेंगे। इसके बाद सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, मतलब ये कि फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड भी हो सकते हैं। कब हो सकते हैं? ड्यूरिंग इमरजेंसी। ये हम पढ़ेंगे कि कौन सी इमरजेंसी के टाइम्स पे फंडामेंटल राइट्स कैसे सस्पेंड हो सकते हैं, है ना। और दो एक्सेप्शंस भी हैं इसके। एक्सेप्शंस क्या है? आर्टिकल नंबर 20 एंड 21। ये जो फंडामेंटल राइट्स हैं ये ड्यूरिंग इमरजेंसी भी क्या होता है, सस्पेंड नहीं होती है, तो ये एक्सेप्शंस भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे directive principles of state policy. सबसे पहले ये देखिए इसका सोर्स क्या है, कहाँ से लिए गए, ये कहाँ से लिया गया, आयरलैंड से। इसमें हमें इसके बेसिक्स पढ़ना है, जैसे कि इसके सोर्सेज कहाँ से लिया गया है, इसके आर्टिकल्स, और फिर हमें देखना है डिविजन्स ऑफ डीपीएसपी, जिसमें हमें देखना है तीन टाइप्स के डिवीजन है, Gandhian, socialist and liberal intellectual, ठीक है। ये चीजें हमें डीपीएसपी में पढ़नी है। कहाँ से कहाँ तक मेंशन है ये पता होना चाहिए, थर्टी सिक्स टू फिफ्टी वन, ये याद रखना है ना। उसके बाद हमें देखना है फंडामेंटल ड्यूटीज, ये कहाँ देखने मिलती हैं, फिफ्टी वन सब क्लॉज ए में। बेसिक्स देखना है फंडामेंटल ड्यूटीज के। बेसिक्स में हमें ये देखना है कि ओरिजिनली कितने थे और एट प्रेजेंट कितने हैं। ओरिजिनली थे टेन और एट प्रेजेंट कितने हैं, इलेवन। इलेवन फंडामेंटल राइट ड्यूटीज हो चुके हैं, जो कि जिसमें जो इलेवेंथ जो लेटेस्ट वन है वो रिसेंटली ऐड हुई है, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से, एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूएंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से, और ये कब हुआ है, टू थाउजेंड टू में। किससे रिलेटेड है, एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है। ये सारी चीजें हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा इसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट कमिटीज हैं, पहली है स्वर्ण सिंह कमिटी और दूसरी है वर्मा कमिटी। स्वर्ण सिंह कमिटी की रिकमेंडेशन से फंडामेंटल ड्यूटीज आई है ना, तो यहाँ रिकमेंडेशन याद रखनी है।
ये भी हम डिटेल में पढ़ेंगे कमेटी। और वर्मा कमेटी क्या कहती है कि कौन सी जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं वो एनफोर्सेबल हैं, ये बताती है, है ना। तो हम ये भी डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि सारे फंडामेंटल ड्यूटीज एनफोर्सेबल नहीं होती, ये होती हैं एनफोर्सेबल बाय लॉ। जब लॉ या जुडिशरी इनको एनफोर्स एनफोर्सेबल बना देता है तो ये एनफोर्सेबल हो जाती हैं। मैं फर्दर इसको डिटेल में डिस्कस करूंगी तब समझ आ जाएगा सब। उसके बाद फेडरल एग्जीक्यूटिव्स या यूनियन एग्जीक्यूटिव्स, इसमें हमें पढ़ना है president, vice president, council of ministers, prime minister और अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। इसमें प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट थोड़ा वास्ट है, हम इसको बाद में देखेंगे। हमें पहले क्या देखना है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। एक दो एक चीज बहुत याद इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का आर्टिकल क्या है, आर्टिकल 74 है, ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर का आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 75 सब क्लॉज 1। इसमें लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं दोनों आर्टिकल्स में, कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत अच्छे से याद रखिए। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहाँ है, आर्टिकल 74 में, और prime ministers article 75 sub clause 1 में है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में हमें और क्या देखना है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में हमें देखना है कि ये किसको रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Council of ministers are responsible to Lok Sabha and president, collectively responsible to Lok Sabha and individually responsible to president, ये चीज हम देखेंगे। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर में हमें क्या क्या देखना है, इनके आर्टिकल्स देखने हैं, ये कहाँ गिवन है, इनके पावर्स फंक्शन सब डिटेल में। उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहाँ दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर 76 में। अगर ये आर्टिकल नंबर 76 में दिया हुआ है मतलब ये क्या हुआ है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, ना, कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। इसके अलावा एक और पोजीशन होती है जिसे हम कहते हैं सॉलिसिटर जनरल। ये किस लिए बनाया जाता है, ये अटॉर्नी जनरल को असिस्ट करने के लिए बनाया जाता है। और ये एक चीज ध्यान रखनी है कि सॉलिसिटर जनरल जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं मेंशन नहीं है, कहीं भी इनका इनकी पोजीशन दी नहीं हुई है, कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं गिवन है, जैसे कि अटॉर्नी जनरल की दी हुई है आर्टिकल नंबर 76 में। तो सॉलिसिटर जनरल जो है वो किस लिए बनाए जाते हैं, अटॉर्नी जनरल को असिस्ट करने के लिए बनाए जाते हैं। इतना हम ध्यान रखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट में प्रेसिडेंट के आर्टिकल्स देखने हैं, इनका इलेक्शन प्रोसेस देखना है कैसे होता है, इनका इम्पीचमेंट देखना है, मतलब इनका रिमूवल प्रोसेस। और ये बहुत अच्छे से ध्यान रख लीजिए कि जो रिमूवल प्रोसेस जिसको हम इम्पीचमेंट कहते हैं वो सिर्फ किसका होता है, प्रेसिडेंट का होता है, और किसी से कोई कंपेयर नहीं करना है। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि चीफ जस्टिस का जो रिमूवल होता है या फिर और अदर जजेस का भी, तो वो अलग रिमूवल है, ये अलग रिमूवल है। और सिर्फ प्रेसिडेंट के ही रिमूवल को क्या कहा जाता है, इम्पीचमेंट कहा जाता है। हम इम्पीचमेंट प्रोसेस डिटेल में पढ़ेंगे और फिर हम पढ़ेंगे कुछ पावर्स के बारे में, जैसे executive powers, legislative powers, judicial powers, emergency powers, military powers and diplomatic powers. फिर बात कर लेते हैं वाइस प्रेसिडेंट की। वाइस प्रेसिडेंट में हमें इनका आर्टिकल्स पढ़ने हैं, इनके इलेक्शन पढ़ने हैं, इनका भी रिमूवल प्रोसेस पढ़नी है और इनके भी पावर्स पढ़ने हैं।
इसके बाद है parliament of India. Parliament of India में हमें सबसे इंपॉर्टेंट है इसके आर्टिकल्स, है ना, ये कहाँ दिया हुआ है, हमें इसके आर्टिकल्स पढ़ने, ये 79, आर्टिकल नंबर 79। और लोकसभा मतलब पार्लियामेंट में होता कौन कौन है, किससे मिलके बनता है parliament, Lok Sabha, Rajya Sabha and president. President तो अलग से एक टॉपिक है, अभी देखा हमने जस्ट, है ना, तो वो तो हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा हमें क्या पढ़ना है, लोकसभा एंड राज्यसभा। लोकसभा कहाँ गिवन है, आर्टिकल नंबर 81 और राज्यसभा आर्टिकल नंबर 80, ये भी हमें डिटेल में पढ़ना है। फिर मोशंस कौन से होते हैं, किस तरह के होते हैं, कौन ला सकता है, ये सारी चीजें। सेशंस कितने होते हैं, कौन से होते हैं, कहाँ पे मेंशन है, कौन लेके आता है, ये सारी चीजें डिटेल में पढ़नी है। इसके बाद ये जो आ रहा है जॉइंट सिटिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ मेंशन है, आर्टिकल नंबर 108 में जॉइंट सिटिंग, है ना। इसमें हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या देखनी है कि जॉइंट सिटिंग को कौन प्रेसाइड करता है, और इससे भी इंपॉर्टेंट ये है कि जॉइंट सिटिंग को कौन प्रेसाइड नहीं करता है। कौन नहीं करता है, चेयरमैन। चेयरमैन प्रेसाइड नहीं करता है। क्यों नहीं करता है, क्योंकि चेयरमैन क्या होता है, चेयरमैन राज्यसभा का मेंबर नहीं होता है, इसीलिए वो क्या करता है, जो जॉइंट सिटिंग होती है उसको प्रेसाइड नहीं करता है। फर्दर डिटेल में डिस्कस करेंगे, आपको सब समझ आ जाएगा। उसके बाद हमें देखना है बिल्स इन द पार्लियामेंट, कई तरह के होते हैं, सारे बिल्स पढ़ेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट उसमें से क्या है, मनी बिल, जो कि कहाँ दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर 110 में। उसके बाद है बजट, कहाँ दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर 112 में। बजट, एक बजट के बारे में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है, वो ये कि बजट जो वर्ड है, मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि बजट कहाँ मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, तो आप क्या कहेंगे, कहीं भी नहीं, क्योंकि जो वर्ड बजट है वो वर्ड कहीं नहीं मेंशन है। इसको क्या कहा गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, इसको कहा गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इस नाम से दिया हुआ है आर्टिकल नंबर 112 में, जिसे हम क्या कहते हैं, बजट कहते हैं। ये सब देख लिया हमने पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में। फिर हमें क्या देखना है, जुडिशियल सिस्टम। इसमें हमें क्या देखना है, supreme courts, high courts, subordinate courts, judicial system जो हमारे यहाँ वो कैसा है, जुडिशरी हमारा इंडिपेंडेंट एंड इंटीग्रेटेड है ना, इंटीग्रेटेड है, आपस में कनेक्टेड है। अगर हम किसी लोअर कोर्ट्स के डिसीजन सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो हम पर हायर कोर्ट में अपील कर सकते हैं, इसको हम कहते हैं इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड जुडिशरी। तो ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में सब समझाऊंगी, समझ आ जाएगा। मतलब हमें इनका क्या पढ़ना है, ज्यूरिसडिक्शन पढ़ना है। उसके अलावा हमें क्या देखना है, दो पोजीशंस हैं। सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है, एडहॉक जजेस होते हैं, और हाई कोर्ट में क्या होता है, एडिशनल जजेस होते हैं। इन दोनों को लेके बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, इसको ऊपर नीचे नहीं फ्लिप करनी है। सुप्रीम कोर्ट में ही कहाँ का कौन होगा, एडहॉक जजेस होंगे, कहाँ होंगे, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में, और हाई कोर्ट में होंगे जो वो होंगे एडिशनल जजेस, है ना। इसके अलावा हमें क्या देखना है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स देखनी है। ये हमने कहाँ से ली हुई है, साउथ अफ्रीका से ली हुई है, इनका सोर्स।
इनके आर्टिकल्स देखने हैं, ये कहाँ मेंशन है 368 में। उसके अलावा सोर्सेज देखने हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स देखने हैं, जैसे कि seventh, forty second, forty fourth, fifty second, sixty first और जितने भी हैं आफ्टर हंड्रेड वो सारे। चलिए आज के लिए इतना ही। थैंक यू, शुभ रात्रि।